यह वीडियो यह जानने के लिए उपयोगी है कि राधा कृष्ण ने जीवन में किस प्रकार संघर्ष किया। घोर अंधकार, जेल की कोठरी, देव की और वसुदेव, चिंतित मुद्रा में। अचानक चारों ओर दिव्य प्रकाश फैलता है। बालकृष्ण का जन्म होता है। देव की भावुख होकर, यह हमारा पुत्र नहीं, यह तो साक्षात नारायन है। वसुदेव, मुझे इन्हें गोकुल ले जाना होगा। यह कंस के क्रोध से सुरक्षित वहीं रह सकते हैं। बारिश, यमुना नदी के ऊपर वसुदेव, बालकृष्ण को ले कर जाते हैं। शेशनाग उन्हें बचाते हैं। गोकुल में बाली लाएं। नंद बाबा और यशोदा मा बालकृष्ण को गोध मेले खुश हैं। क्रिश्ण अपने दोस्तों के साथ माखन चुराते हैं। बालकृष्ण शरार्ती मुस्कान के साथ। मा, माखन तो बहुत मीठा है, पर तुम्हारे प्यार से मीठा नहीं। सब हसते हैं। राधा और क्रिश्ण का प्रथम मिलन, व्रिंदावन के जंगल में राधा और गोपियाम जारी, शासे नाकंग, चौग पीना जल भरने आती हैं। राधा मन में सोचते हुए, यह कौन है जो मेरे हृदय की हर भावना को बानसुरी की ध्वनी में बुन रहा है। क्रिश्ण मुस्कराते हुए, मैं तो वही हूँ जो सदैव तुम्हारे साथ था, है और रहेगा। प्रेम की गहराई, राधा और क्रिश्ण के बीच एक समवाद, राधा, क्रिश्ण क्या यह प्रेम है। क्रिश्ण, प्रेम वह है, जो आत्मा को परमात्मा से जोडता है। हमारे बीच का यह बंधन प्रेम से परे, भक्ती का रूप है। दोनों रित्य करते हैं, गोपियां गाती हैं। क्रिश्ण राधा और गोपियों से विदा ले रहे हैं। राधा की आँखों में आशू हैं। क्रिश्ण, राधा यह विदा केवल शारीरिक है। मेरे दिल में तुम्हारा स्थान अचल है। मुझे मेरा कर्तव्य निभाने जाना होगा। राधा, मैं जानती हूँ, क्रिश्ण। प्रेम की पराकाष्ठा अलगाव में ही होती है। कुरुक्षेत्र का युद्ध और गीता का उपदेश। क्रिश्ण अर्जुन को गीता का ज्यान दे रहे हैं। क्रिश्ण, जो हुआ वह अच्छा हुआ। जो हो रहा है वह अच्छा हो रहा है। और जो होगा वेह भी अच्छा होगा। बस अपने करतावेर और सब्सक्राइब फॉर मोर।